Hello friends, I am advocate Babita. आप सबका स्वागत है आपके ही चैनल Kanoon Ki Jaankari में। इस वीडियो में हम जानेंगे अगर आपको घर बैठे ही अपने केस का स्टेटस पता करना है, नेक्स्ट डेट पता करनी है, उसका इवन order पता करना है, अपने केस के रिगार्डिंग कुछ भी पता करना है कि उसमें आपके केस में कि अपोजिट साइड का वकील कौन है वो पता करना है, किस कोर्ट में है वो पता करना है, तो आप वो सब ऑनलाइन घर बैठे ही पता कर सकते हैं। तो इसको पता करने के लिए एक ऐप है, उस ऐप को मैं दिखाऊंगी कि आपको उसको कैसे डाउनलोड करना है, उस ऐप का क्या नाम है और उस ऐप से आप कैसे अपने केस का status, date, even order and etcetera सब कुछ पता कर सकते हैं। सो स्टार्ट करते हैं वीडियो। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप मेरे चैनल पे नए नए आए तो सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को एंड लाइक कीजिए माई वीडियो को। और अब स्टार्ट कर देते हैं वीडियो। सो, सबसे पहले तो आप प्ले स्टोर पे जाके ई कोर्ट सर्विसेज को डाउनलोड करना है। तो मैं आपको ले जाती हूँ मोबाइल के थ्रू, आपको बताऊंगी कि कैसे इसको डाउनलोड करना है और कैसे इसके में सर्च करना है अपने केस को। हमें प्ले स्टोर पे आने के बाद यहाँ पर टाइप करेंगे e court services. So friends, जब आपका ई कोर्ट सर्विसेज इंस्टॉल हो जाएगा, मैंने अपना अपडेट किया है, बट आपका जब इंस्टॉल होगा तब भी ऑप्शन यही आएगा ओपन का। देन आपको यहाँ से ओपन करना है। जब आप ओपन करेंगे तो कुछ इस तरीके से ओपन होगा इस पर। तो आप देख सकते हैं सबसे पहले सी एन आर नंबर है। अगर आपके पास आपके केस का सी एन आर नंबर है, देन आप यहाँ पे सी एन आर नंबर को पोस्ट करेंगे, लिखेंगे और देन सर्च करेंगे, आपके मैटर फाइंड आउट हो जाएगा। बट अगर आपके पास सी एन आर नंबर नहीं है और आप अपने केस का स्टेटस पता करना चाहते हैं, मतलब केस का स्टेटस, केस की डेट, केस का order, उसमें कौन सा दूसरी साइड का वकील है, आपका मैटर है उस वो कौन से उस पर मतलब क्या सेक्शन लगा है उसमें, मतलब जो भी पूरी इंफॉर्मेशन अगर अपने मैटर के बारे में जानना चाहते हैं, अपने केस के बारे में जानना चाहते हैं, तो आपको जाना है केस स्टेटस पे। जैसे ही आप केस स्टेटस पे जाएंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर, यहाँ दिल्ली दिख रहा होगा, वहाँ पे आपको सर्च करना है। तो यहाँ पे दिल्ली मैंने पहले से ही सिलेक्ट किया हुआ है दिल्ली, बिकॉज हम दिल्ली के एडवोकेट एडवोकेट है तो हम सारे मैटर इसमें दिल्ली के ही सर्च करके रखते हैं, हमारे पास सारे मैटर दिल्ली के ही हैं। सो, अगर आप अदर स्टेट से हैं तो आप अदर स्टेट का यहाँ पे उस पर टच कर देंगे। लाइक अगर आप हरियाणा के हैं देन आप ये हरियाणा यहाँ पे कर देंगे तो हरियाणा दिख जाएगा। बट हमारे जो मैटर हैं वो दिल्ली के हैं तो मैं आपको दिल्ली का ही सर्च करके दिखाती हूँ इसमें। अब यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है डिस्ट्रिक्ट कि डिस्ट्रिक्ट क्या है। मीन्स आपको पता ही है कि दिल्ली में जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट हैं बहुत हैं, लाइक कड़कड़डूमा है, तीस हजारी है, रोहिणी है, तो सब में डिस्ट्रिक्ट अलग अलग हैं। फॉर एग्जांपल अगर आप तीस हजारी का देखेंगे तो वेस्ट एंड सेंट्रल दोनों है, तो आपको अपने केस का डिस्ट्रिक्ट भी पता होना चाहिए कि कौन सा केस, आपके केस का डिस्ट्रिक्ट कैसे है, क्या है। मतलब अगर आपको पता है, मैं आपको दिखा देती हूँ, मैं सेंट्रल का डालती हूँ, ये रहा सेंट्रल का डिस्ट्रिक्ट, मैंने सेंट्रल का डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे डाल दिया है। अब हम केस नंबर, अगर आपके पास केस नंबर है तो आप केस नंबर से सर्च कर सकते हैं। अगर आपके पास केस नंबर नहीं है तो आपके पास ये ऑप्शन है, देख सकते हैं पार्टी नेम का, तो पार्टी नेम से भी सर्च कर सकते हैं। फाइलिंग नंबर है, फाइलिंग नंबर से, एफआईआर नंबर है, एफआईआर नंबर से, इवन अगर आपके पास एडवोकेट का नेम है तब भी आप सर्च कर सकते हैं। अगर कोई एक्ट है उसके थ्रू भी आप सर्च कर सकते हैं। तो इन सब चीज़ों से आप सर्च कर सकते हैं। तो मैं सबसे पहले आपको केस नंबर से सर्च करके दिखाती हूँ। अगर आपके पास केस नंबर है देन आप केस नंबर से सर्च कीजिएगा। सिलेक्ट कोर्ट कॉम्प्लेक्स, मतलब कौन से कोर्ट का है, मीन्स आपका अगर मैटर 138 का है तो ये हो जाएगा एमएम के पास है, या फिर आपका फैमिली मैटर है तो प्रिंसिपल जज फैमिली कोर्ट के पास है, या आपका सिविल मैटर है तो सीनियर सिविल जज कम आरसी सेंट्रल तीस हजारी का, मतलब इस तरीके का सिविल है तो सिविल के पास। तो हमारा जो मैं ले रही हूँ वो 138 का मैटर है जो जाएगा चीफ मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट मतलब एमएम के पास। इसको मैंने सेलेक्ट कर लिया है। अब केस टाइप, किस टाइप का केस है, जैसे कि मैंने आपको बताया था 138 का केस है, मीन्स कंप्लेंट केस है, कंप्लेंट केस मैंने इसको भी कर लिया। से केस नंबर, अगर आपको केस नंबर पता है तो मैं यहाँ पे डाल देती हूँ case number one three zero seven one, ये मैंने डाल दिया है। ईयर, यहाँ पे ईयर को ईयर पता है वो डालो और देन गो. जैसे ही आप गो पे जाएंगे आपको आ जाएगा आपका केस। आप चीफ मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट सेंट्रल तीस हज़ार इस पर टच करेंगे तब आपका केस आएगा। अब आप देख सकते हैं ये आ गया है आपका केस, देख सकते हैं। इसमें केस टाइप, रजिस्ट्रेशन डेट, मतलब कब रजिस्टर हुई थी आपका ये केस, फर्स्ट हियरिंग, आपके केस की फर्स्ट हियरिंग क्या थी वो तक पता चल जाएगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट हियरिंग की डेट क्या वो तक पता चलेगा आपको। इवन court number and जज, जज भी कौन सा है वो पता चल जाएगा। साथ ही साथ पिटिशनर एडवोकेट तो आपको पता ही है ये कैपिटल फर्स्ट है एडवोकेट रंजन एंड ये इस तरीके से एडवोकेट का नेम, रेस्पोंडेंट का नेम भी पता चल जाएगा, एक्ट भी पता चल जाएगा, एफआईआर की डिटेल भी पता चल जाएगी कि राजेंद्र नगर का है, ईयर 2008 है, एंड मेन इंपॉर्टेंट केस हिस्ट्री, आपको केस की हिस्ट्री पता चलेगी। और सारे इसमें कभी-कभी केसेस में जो order होते हैं वो अपडेटेड नहीं होते हैं, तो इसमें इस वाले केस में order नहीं है, लेकिन आपको अपने केस का स्टेटस पता चल जाएगा। यहाँ पे आप जाएंगे तो इस पर टच कीजिए 29/10 पे, आपको पता चल जाएगा फर्दर प्रोसीडिंग के लिए नेक्स्ट Date क्या है, 21/2/2022। तो यहाँ से आपको अपने केस का स्टेटस पता चलता जाएगा केस स्टेटस पे जाके, केस नंबर से भी, पार्टी का नेम है, पार्टी। अब आपको समझ आया ही होगा कि केस नंबर से आपको अपने केस को कैसे फाइंड आउट करना है। बट अगर आपके पास केस नंबर नहीं है तो आप पार्टी नेम से भी कर सकते हैं। सेम इसमें भी चीफ जो भी जज है, जैसे कि एमएम है, सिविल है, सिविल का मैटर है, या प्रिंसिपल जज है, या फिर डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज है, तो वो डालना है। इसके बाद पार्टी का जो भी नेम है वो डालना है, ईयर डालना है, पेंडिंग है तो पेंडिंग, डिस्पोज्ड है तो डिस्पोज का डालिए। अगर आपको मैटर पेंडिंग मतलब चल रहा है तो पेंडिंग डालिए। अगर आपको लगता है कि वो ख़त्म हो गया तो ख़त्म हो गया। अगर आपको आइडिया ही नहीं है कि वो पेंडिंग है या डिस्पोज ऑफ हो गया तो आप इस बोथ पे जा सकते हैं। ओके, ये पेंडिंग, ये डिस्पोज एंड now both. तो उसके बाद जो भी होगा फिर यहाँ पे आप गो पे टच करेंगे तो आपका जो मैटर है वो फाइंड आउट हो जाएगा। सेम अगर आपके पास फाइलिंग नंबर है तो आप फाइलिंग नंबर से जाइएगा। फाइलिंग नंबर में भी जज का नाम पता है, मतलब जज कौन सा एमएम है या सिविल है या फैमिली केस है वो पता होना चाहिए। और उसके बाद filing number, year, then go पे आप जाओगे। ऐसे अगर एफआईआर नंबर है तो आपका एफआईआर का भी पुलिस स्टेशन पता होना चाहिए कि क्या पुलिस स्टेशन है, फिर एफआईआर नंबर और उसका ईयर, फिर वही pending, dispose, both, go, then go पे जाके आपका फाइंड हो जाएगा। तो अगर आपको अपने केस का डेट, स्टेटस, हिस्ट्री और इवन order पता करना है तो आपको केस स्टेटस से ही मिलेगा, एडवोकेट के नेम से, एफआईआर नंबर से, फाइलिंग नंबर से, पार्टी नेम से, केस नेम नंबर से। तो इस तरीके से आप इसको फाइंड आउट कर सकते हैं। और साथ ही साथ मैं आपको बता देती हूँ कि कोज लिस्ट, कोज लिस्ट आप सबको पता ही होगी, जिस जो भी क्लाइंट है जिनके मैटर चल रहे हैं कोर्ट में उनको पता ही होगी कि कोज लिस्ट क्या होती है। कोज लिस्ट वो होती है जो कोर्ट के बाहर लगाई जाती है जब आपका केस होता है उस दिन। तो उस कोज लिस्ट को हम एक या दो दिन पहले भी इस ऐप से जान सकते हैं कि आपकी जो कोज लिस्ट है, कोज लिस्ट से आपको ये समझ में आएगा कि जो आपका मैटर है उसका नंबर क्या है और उस नंबर के हिसाब से आप उस टाइम पे पहुंच सकते हैं। टाइम के टाइम तो वैसे 10 बजे ही कोर्ट पे पहुंचना होता है, बट कोज लिस्ट से थोड़ी हमारी हेल्प हो जाती है, हम ये जान जाते हैं हमारा मैटर है कौन सा। मतलब अगर जैसे 35, 34 लास्ट में आ रहा हो तो हम 10:30 बजे भी पहुंच जाएंगे तो हो जाएगा, एक आइडिया हो जाता है। तो कोज लिस्ट पता होना इंपॉर्टेंट है। और कोज लिस्ट से ये भी समझ आता है कि आपकी जो का जो मैटर है वो एविडेंस पे चल रहा है, चार्ज पे चल रहा है या आर्ग्यूमेंट पे चल रहा है, मिसलेनियस आर्ग्यूमेंट पे चल रहा है, तो इससे पता चल जाएगा। तो कोज लिस्ट भी अब हम जान सकते हैं। तो मैं कोज लिस्ट को भी बता देती हूँ आपको कैसे पता करना है।
दिल्ली का है तो दिल्ली डालेंगे और यहाँ पे सेंट्रल, मैंने सेंट्रल ही डाला, आप कोई भी डालो, मतलब जो भी आपका है, कड़कड़डूमा का है, कड़कड़डूमा शाहदरा भी है कड़कड़डूमा में, ईस्ट भी है कड़कड़डूमा में, वेस्ट जो है तीस हज़ारी में, तो ऐसे डिस्ट्रिक्ट आपको सर्च करना है जिस भी डिस्ट्रिक्ट में आपका मैटर लगा हुआ है, जिस भी कोर्ट में। उसके बाद आपको यहाँ पर चीफ मैटर सीनियर सिविल जज इसका जानना है। अब आपको जानना है कि कोर्ट कौन सा है, जिस भी कोर्ट का आप पता करना चाहते हो, जैसे मैंने नेहा गर्ग इन मैम का डाल दिया है, तो चा, आज चार ग्यारह है, कल की डाल देती हूँ मैं कि पाँच का क्या होगा। अब इसके बाद इनका सिविल मैंने डाल दिया तो कोज लिस्ट आ जाएगी कि ये फर्स्ट मैटर ये है, सेकंड मैटर ये है, थर्ड ये है, सिक्स ये है, नाइन ये है, तो ये सारे मैटर्स आपको आ जाएंगे। तो जो भी आपका मैटर होगा आपको पता चल जाएगा कि हमारे मैटर का जो ये है नंबर ये है। इवन आपको इसमें समझ पता भी चलता है अपने केस का नंबर भी। सो, ये तो हो गया कोज लिस्ट। अब ये माई केस आपको मैं बता देती हूँ माई केस का क्या फंडा है। माई केस है जो मैटर्स आपके पास होंगे आप उसमें माई केसेस में डाल सकते हैं। माई केसेस से आपके जो केसेस हैं वो इसमें आ जाएंगे। मतलब अगर आपका जो भी केस है उस पर आप सिलेक्ट कर लोगे कि हाँ मेरी लिस्ट में आ जाए, तो आप इससे जो है आपके उसमें आ जाएंगे सारे मैटर। जैसे कि मैंने इसको डाउनलोड कर रखा है, तो साथ ही साथ मैं बता देती हूँ, इसमें देखिए मैंने केस इस, इस केस पे सर्च किया तो इसके बारे में क्या क्या आ रहा है, आ, सब कुछ आ जाएगा। इंट्रीम order, even order आ रहा है, कॉपी, आप order की कॉपी भी आ, सर्च कर सकते हैं, यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, तो यहाँ से ये डाउनलोड हो जाएगी। सो, तो ये अगर आपको समझ आया ही होगा कि अगर जैसे कि आपका मैटर है कोई, तो आपको उसको क्या करना है, अपनी लिस्ट में शामिल कर लेना है माई केस की लिस्ट में, और जैसे ही माई केस की लिस्ट में आप शामिल कर लेंगे तो उसका पूरा अपडेट आ जाएगा, आपको बार बार सर्च करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये रहा मैं मेरा वीडियो मैंने।
सो फ्रेंड्स, आपको समझ ही आया होगा कि कैसे आप अपने केस को फाइंड आउट कर सकते हो, उसकी डेट को भी फाइंड आउट कर सकते हो, इवन कोज लिस्ट को भी फाइंड आउट कर सकते हो, एडवोकेट का नाम भी फाइंड आउट कर सकते हो, जज का नेम भी, कोर्ट नंबर भी, और साथ ही साथ अपने केस का order भी, और जो भी आपका मैटर है उसको आप अगर ऐड अपनी लिस्ट में करोगे इस वाले में, मीन्स ई कोर्ट सर्विसेज में तो वो आपका परमानेंटली ऐड हो जाएगा। माई केस में आप जाके उसको देख भी सकते हैं और वो आपको उसमें अपडेट मिलती रहेगी कि आपकी जो केस है उसकी नेक्स्ट डेट क्या लगी है। सो फ्रेंड मैं आशा करती हूँ आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए मेरे वीडियो को, सब्सक्राइब कीजिए मेरे ये चैनल को एंड शेयर कीजिए इस वीडियो को जितने से जितना ज़्यादा हो सके उतना। सो, फिर भी अगर आपको कोई क्वेरी हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। साथ ही साथ जो मेरा व्हाट्सएप नंबर है वो फ्लैश हो रहा होगा, उस पर भी मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। तो मैं आपको आपके उस क्वेरी का आंसर करूंगी, आपके उस कमेंट का आंसर करूंगी। तब तक के लिए नमस्कार, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए।